नहीं रहे महाभारत में भीम का किरदार निभाने वाले praveen kumar, चौहत्तर साल की उम्र में निधन। praveen kumar अपने विशाल कदकाठी के लिए जाने जाते थे। उन्होंने कई बॉलीवुड फिल्मों में विलन की भूमिका निभाई। साढ़े छह फीट लंबे अभिनेता और खिलाड़ी पंजाब के रहने वाले थे। बी आर चोपड़ा के सीरियल महाभारत में भीम का किरदार निभाने वाले अभिनेता praveen kumar sobti का निधन हो गया। praveen kumar चौहत्तर साल के थे। प्रवीण अपने विशाल कदकाठी के लिए जाने जाते थे। उन्होंने कई बॉलीवुड फिल्मों में विलन की भूमिका निभाई। साढ़े छह फीट लंबे अभिनेता और खिलाड़ी पंजाब के रहने वाले थे। एक्टिंग में आने से पहले थे एथलीट। एक्टिंग में आने से पहले प्रवीण एक हैमर और डिस्कस थ्रो एथलीट थे। वो एशियाई खेलों में चार मेडल, दो स्वर्ण, एक रजत और एक कांस्य जीत चुके थे। उन्होंने दो ओलंपिक खेलों उन्नीस सौ अड़सठ मेक्सिको खेलों और उन्नीस सौ बहत्तर म्यूनिख खेलों में भी भारत का प्रतिनिधित्व किया है। वह अर्जुन अवार्डी भी रहे। खेल के कारण ही praveen kumar को सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ में डिप्टी कमांडेंट की नौकरी मिली। सत्तर के दशक में मनोरंजन की दुनिया में रखा कदम। ट्रैक एंड फील्ड स्पोर्ट्स में सफल करियर के बाद प्रवीण ने सत्तर के दशक के अंत में मनोरंजन सत्तर के दशक में मनोरंजन की दुनिया में रखा कदम। ट्रैक एंड फील्ड स्पोर्ट्स में सफल करियर के बाद प्रवीण ने सत्तर के दशक के अंत में मनोरंजन की दुनिया में कदम रखा। टाइम्स ऑफ इंडिया को दिए गए एक इंटरव्यू में प्रवीण ने पहले अपनी बॉलीवुड फिल्म साइन करने को याद करते हुए था कि वह एक टूर्नामेंट के लिए कश्मीर में थे। उनकी पहली भूमिका रविकांत नगाइच रिपीट रविकांत नागाइच के निर्देशन में बनी थी, जिसमें उनके कोई डायलॉग नहीं थे। बीमार थे praveen kumar, पत्नी कर रही थी देखभाल। पिछले साल दिसंबर में praveen kumar ने नवभारत टाइम्स के साथ बातचीत में कहा था कि वह काफी समय से घर में ही हैं। तबीयत ठीक ना रहती रिपीट तबीयत ठीक नहीं रहती है और खाने में भी कई तरह के परहेज हैं। स्पाइनल प्रॉब्लम है। घर में पत्नी वीना praveen kumar की देखभाल करती हैं। एक बेटी मुंबई में है जिसकी शादी हो चुकी है। पेंशन को लेकर जताई थी नाराजगी। पेंशन को लेकर praveen kumar ने नवभारत टाइम्स से कहा था कि पंजाब की जितनी भी सरकारें आई सभी से उनकी शिकायत है। जितने भी एशियन गेम्स या मेडल जीतने वाले प्लेयर थे उन सभी को पेंशन दी, लेकिन उन्हें वंचित रखा गया, जबकि सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल उन्होंने ही जीते। वो अकेले एथलीट थे जिन्होंने कॉमनवेल्थ को रिप्रेजेंट किया, फिर भी पेंशन के मामले में उनके साथ सौतेला व्यवहार किया गया। हालांकि अभी उन्हें बीएसएफ से पेंशन मिल रही है।